अगर सब कुछ मिल जाए ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे? अगर सब कुछ मिल जाए ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे? कुछ अधूरी ख्वाहिशें ही तो ज़िंदगी जीने का मज़ा देती हैं। मेरे हिसाब से अब तक मैंने करीब 35 से अधिक परीक्षाओं में असफलताएँ देखी हैं ग्रेड ए और बी लेवल की। जब पिछली बार रिजल्ट आया 27 अप्रैल को, उसी दिन मेरे भाई की शादी थी और उस खुशी में अब उन्होंने क्या किया कि मिठाई भी डबल बनवा ली कि एक साथ दो खुशी के मौके आएंगे तो वो हम सेलिब्रेट करेंगे। और शाम को रिजल्ट आया, हमारा नाम लिस्ट में नहीं। अब क्या है कि पूरे घर में एक शांति सी छा गई, ना किसी का नाचने का मन करे ना किसी का कूदने का। तो उसमें एक बार तो मुझे बुरा लगा, लेकिन मैंने खुद को ऐसा अपने आप को एक पॉजिटिव माइंडसेट में ढाल लिया था कि मुझे आधा घंटा लगा उस चीज़ को भुलाने में। आधा घंटा मैं रोया भी, लेकिन आधा घंटे के बाद जो है मैं फिर से इतना एक्टिव हो गया कि उस पूरी शादी में मैं एकमात्र ऐसा बंदा हूं मेरे घर का जो सबसे ज़्यादा हंस खेल रहा है, नाच रहा है। क्योंकि मुझे ये बात पता थी कि यार एग्ज़ाम अगले साल फिर आ जाएगा, भाई की शादी दोबारा नहीं है। पूछा एक दो लोगों से और गया, अपने गुरुओं के पास गया, दोस्तों के पास गया, तो 70 से 80% लोगों ने मुझे ये राय दी कि तुम ये अटेम्प्ट मत लो। अब जब मैं बैक एंड में सोचता हूँ कि यार अगर काश अगर मैं दूसरों की बातें उस वक्त मान लेता ये सोचकर कि वो मुझसे बेटर जज हैं, तो शायद आज मैं यहाँ नहीं खड़ा होता। सब जाग रहे तू सोता रह, किस्मत को थामे रोता रह, जो दूर है माना मिला नहीं, जो पास भी है वो खोता रह। नमस्कार, राम राम। मेरा नाम विजय वर्धन है। मैं सिरसा हरियाणा का रहने वाला हूँ। इस साल Civil Services परीक्षा में मैंने 104वां स्थान अर्जित किया है। मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया 2013 में, और उसके बाद से लगातार मैं Civil Services एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हूँ और इस बार पांचवें प्रयास में मुझे ये सफलता प्राप्त हुई। इस वीडियो में हम कुछ चीज़ों पर चर्चा करेंगे। बेसिकली इस वीडियो में तीन पार्ट रहेंगे। पहले पार्ट में मैं आपको अपनी स्टोरी बताऊंगा एक जनरल Motivation के तौर पर। दूसरी पार्ट में मैं कुछ सजेशंस बताऊंगा जो मैंने इस जर्नी से सीखे हैं, शायद वो आपके काम आ सकें। और तीसरी में मैं जो है इसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो मेरा ऑप्शनल रहा उसके बारे में, पेपर टू के बारे में बेसिकली थोड़ी सी स्ट्रेटेजी डिस्कस करूंगा। मेरी स्टोरी शुरू होती है 2013 से, जिसमें पहली बार 31 मई 2013 को मैं दिल्ली आया और उसके बाद से लेकर 5 अप्रैल 2019 जब मेरा फाइनल सिलेक्शन हुआ, ये इसके बीच की कहानी है। इसके बीच में मैंने कितनी फेल्योर्स देखी और कितनी बार मुझे फाइनल सक्सेस मिली, इसका मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। पहले बात करते हैं Civil Services परीक्षा की। मैंने 2014 में Civil Services परीक्षा में Mains दिया, मैं उत्तीर्ण नहीं हुआ। 15 में Mains दिया, उत्तीर्ण नहीं हुआ। 16 में मैंने इंटरव्यू दिया, लेकिन मैं 6 नंबर से रह गया। 17 में फिर से मैंने इंटरव्यू दिया, इस बार फिर मैं मार्जिन पे ही रह गया। और 18 में Civil Services परीक्षा में आखिरकार मुझे 104वां स्थान प्राप्त हुआ। लेकिन मेरी स्टोरी में सिर्फ Civil Services की ही फेल्योर्स नहीं थी, इसके अलावा भी मैंने बहुत सारे एग्ज़ाम दिए जिनमें मुझे लगातार असफलताओं का सामना करना पड़ा। मेरे हिसाब से अब तक मैंने करीब 35 से अधिक परीक्षाओं में असफलताएं देखी हैं ग्रेड ए और बी लेवल की, जिनमें स्टेट PCS जैसे कि Rajasthan administrative service, Haryana civil services, UP PCS, इसके अलावा सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट का परीक्षा दी, उसमें फेल हुआ। एसएससी सीजीएल को मैंने 3 बार फेल किया। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो जो नाबार्ड का एग्ज़ाम था उसमें मैं फेल हुआ, एलआईसी के एग्ज़ाम में मैं फेल हुआ, इसरो के एग्ज़ाम में मैं फेल हुआ, पार्टिकुलर इंजीनियरिंग एग्ज़ामों में मैं फेल हुआ। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो एक्साइज इंस्पेक्टर हरियाणा, उसके एग्ज़ाम में मैं फेल हुआ। तो आरआरबी एनटीपीसी जो एग्ज़ाम है वो मैंने दिया, उसमें मैं फेल हुआ। आरबीआई ग्रेड बी के मैंने एग्ज़ाम 2 बार दिए, उसमें मैं फेल हुआ। और उसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट बात, 95% से भी ज़्यादा बार मैंने इन एग्ज़ामों का प्रीलिम्स क्लियर किया। तो मेरा जो फेल्योर था वो मोस्टली या तो मेन स्टेज या फाइनल स्टेज पर रहा। कई बार तो ऐसा हुआ कि मैंने सिर्फ 0.66 मार्क से फाइनल सिलेक्शन मिस किया। कई बार ऐसा हुआ कि मैं रिजर्व लिस्ट में आया, उसके बाद भी मैंने सिलेक्शन मिस किया। कई बार ऐसा हुआ कि सब सही गया लेकिन मैं मेडिकल स्टैंडर्ड्स में फेल हो गया। और एक बार तो ऐसा भी हुआ जब मुझे सिर्फ फाइनल ये नहीं पता चला कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट क्या है और मेरा वो सिलेक्शन निकल गया। तो हर साल मुझे ये लगता रहा कि यार किस्मत कितनी परीक्षा लेगी, मेरे साथ ही क्यों, वाई मी ओनली। सो इस प्रोसेस से अब जब मैं बैक एंड में देखता हूँ सिलेक्शन के बाद, तो मुझे लगता है कि वही असफलताएं मेरा एक स्टेपिंग स्टोन बनी मुझे आज यहाँ पहुँचाने में। और आज जब मैं यहाँ पहुँचा हूँ तो देखिए किस्मत का खेल, कि मेरा जो रिक्रूटमेंट हुआ है सीधा, मैं एक एब इनिशियो बेरोज़गार कहता हूँ खुद को, मेरा सीधा सिलेक्शन ही एक ऐसी ऑल इंडिया सर्विस में हुआ जिसका अपॉइंटमेंट भी ऑनरेबल प्रेसिडेंट खुद करते हैं। तो ये जो छः साल की जर्नी थी जिसको मैं कहूँगा, ये बहुत ही एक तरीके से संघर्षपूर्ण थी। इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी, बहुत सारी गलतियाँ करी और उनसे जो लर्निंग पैदा हुई, मुझे उससे लगता है कि मैं शायद एक फ्रेशर के लिए तो Motivation ना बन सकूँ, लेकिन जो सीनियर एस्पायरेंट्स हैं, जो सिविल सर्विस की परीक्षा में दो से ज़्यादा अटेम्प्ट दे चुके हैं, उनके लिए शायद मेरी जर्नी से मैं कुछ चीज़ें आपको बता सकूँगा जो आपके काम आएंगी। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि क्या करना चाहिए। जो मेरे हिसाब से एक, अगर आप एक सीनियर एस्पायरेंट बन चुके हैं, जो अपने आप में एक गाली समान लगता है इस UPSC की परीक्षा में, सबसे पहले तो आप लोगों को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, एटीट्यूड बदलना पड़ेगा। एक अनुदीप दुरुशेट्टी जी जो हमारे सीनियर हैं, टॉपर्स रहे हैं, टॉपर रहे हैं, उन्होंने एक ब्लॉग लिखा था, my UPSC journey from despair to destiny. ये जो ब्लॉग था ये मेरे लिए एक जीवन दान के समान था। इसमें बहुत सारी ऐसी बातें थी जिनसे मुझे अपनी बहुत सारी उन गलतियों का एहसास हुआ जिसके कारण मुझे लगातार असफलताएं प्राप्त हुई। सबसे पहली इसमें जो चीज़ थी वो ये कि विक्टिमाइजेशन का जो माइंडसेट एक बार बार असफलताएं देखने के बाद हमारे मन में आ जाता है। हम क्या करते हैं कि मैं UPSC के कारण फेल हो गया, एग्जामिनर ने टाइट मार्किंग कर दी, मेरा ऑप्शनल परफॉर्म नहीं किया, मेरी किस्मत खराब थी, उस दिन सिर दर्द हो गया। इस तरीके के चीज़ों में हम हर उस एक्सटर्नल फैक्टर को अपनी असफलता के लिए दोष देते हैं जिससे कि हम खुद के उस आइडेंटिटी क्राइसिस से बच सकें, अपने गिल्ट से बच सकें। लेकिन ये सही नहीं है। सबसे पहले तो आपको इस माइंडसेट को बदलना पड़ेगा कि नो विक्टिमाइजेशन, ओनली इम्प्रोवाइजेशन। ये आपको अपना मूल मंत्र बनाना पड़ेगा। आप फेल हुए just because you didn't deserve it, इस चीज़ को स्वीकार कीजिए एटलीस्ट जब तक आप प्रोसेस में हैं, और अपनी गलतियों को सुधारने के लिए एक ओपन एंडेड माइंड से जो है प्रयत्न कीजिए। सेकंड चीज़ इसमें क्या देखने को मिलती है, जब हम थोड़ा सा काफ़ी समय लग जाता है इस परीक्षा को क्लियर करने में, तो हमारे मन में एक गिल्ट भावना आने लगती है कि यार हम क्यों जो है, हम अपने माँ बाप पे बर्डन हैं, हमसे कुछ अच्छा नहीं हो सकता, हम तो हैं ही फेल्योर। ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक साइकोलॉजी है जो इस एग्ज़ाम की तैयारी के दौरान हमारे अंदर डेवलप हो जाती है।
आप एक बात सोचिए, 130 करोड़ लोगों का देश है, क्या इसे सिर्फ चंद हज़ार, पाँच दस हज़ार ब्यूरोक्रेट्स ही चला रहे हैं? क्या IAS IPS ही जीवन की सफलता का मूल मंत्र है? ऐसा नहीं है। आप अपने चारों ओर निकलिए, इस दुनिया से जब आप बाहर जाके देखेंगे ना तो दुनिया बहुत बड़ी है और आप किसी भी क्षेत्र में कुछ भी अच्छा कर कर एक बेहतरीन जो है सक्सेसफुल पर्सन बन सकते हैं अपनी लाइफ में। तो ये एटीट्यूड भी आप अपने अंदर लाइए पॉजिटिविटी का। तीसरी चीज़ ये है कि जब भी आपको लगने लगे कि क्या मुझसे हो पाएगा, तो आप अपने उस वाई को याद कीजिए कि क्यों मैं सिविल सर्वेंट बनना चाहता हूँ। अगर आपका वाई क्लियर है ना तो आपका how easier हो जाएगा, ये आप मेरे से मान कर चलिए। चौथी चीज़ इसमें मुझे एक देखने को मिली है कि बच्चे जो हैं अक्सर निरंतर असफलताओं के बाद अपने परिवार और अपने आसपास के दोस्तों से बहुत ज़्यादा कटने लगते हैं। ये आपकी बहुत बड़ी मिस्टेक होती है, क्योंकि इससे आप डिप्रेशन में आ जाते हैं और आपको जो है चीज़ों को आप ऑब्जेक्टिवली एनालाइज नहीं कर पाते। एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि आपके माँ बाप ने आपको पैदा किया है, सो ये उनकी सोशल, लीगल और मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपको बियर करें जब तक कि आप अपनी सेल्फ स्टैंडिंग पर ना आ जाए। सो इस गिल्ट को बाहर निकालिए कि मुझे क्यों पैसा मांगना पड़ रहा है, क्यों मैं इनके ऊपर भार हूँ। आप भार नहीं हैं, आप एक अच्छे पुत्र बन सकते हैं, आप अच्छी बेटी बन सकते हैं और आप एक अच्छे नागरिक बन सकते हैं जो अपने आप में एक सफलता की एक पराकाष्ठा है। तो उन चीज़ों को इस तरीके से अपने नज़रिए को थोड़ा सा पॉजिटिव करिए, जो कि अक्सर मैंने देखा है कि जैसे जैसे आप सीनियर कैटेगरी में आते जाते हैं आप काफ़ी ज़्यादा सिनिकल हो जाते हैं चीज़ों के प्रति कि कुछ नहीं हो सकता। अब बात करते हैं सेकंड चीज़ की कि करें कैसे। इसके लिए सेकंड चीज़ आपको जो करनी है वो ये है कि खुद का रूटीन और खुद का एनवायरनमेंट बदल लीजिए। फॉर एग्जांपल कि अगर आप एक्सरसाइजेस जो है नहीं करते हैं तो उसको मॉर्निंग में अपनी एक्सरसाइज, योग वगैरह शुरू कीजिए, इससे आपको रिफ्रेशमेंट फील होगा। दूसरी चीज़, अगर आप घर पर रहकर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप दिल्ली चले जाइए। अगर आप दिल्ली में मुखर्जी नगर या राजेंद्र नगर में रहकर तैयारी कर रहे हैं तो आप घर वापस चले जाइए, ताकि आपका थोड़ा एनवायरनमेंट बदले। अगर आप वहीं रह रहे हैं तो अगर आप पहले रूम पर स्टडी करते थे तो अब आप लाइब्रेरी चले जाइए, अगर आप लाइब्रेरी में स्टडी करते थे तो अब आप रूम पर जाकर स्टडी कीजिए। इस तरीके से अपना जो रूटीन है उसको थोड़ा सा चेंज करिए, अपनी नई हॉबीज़ डेवलप करिए जिससे आपको थोड़ा सा जीवन में जीवंतता महसूस हो। ये अक्सर होता है कि हम जब लगातार एक चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा एक बड़ा ही फिक्स सा रूटीन बन जाता है, जिससे हमें ये लगता है कि हमारे जीवन में अब बाकी कुछ बचा ही नहीं है, जो कि सच नहीं है।
इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप अगर अपना थोड़ा सा ग्रुप चेंज कीजिए, थोड़े से जो यंग लोग हैं, नए एस्पायरेंट्स हैं, उनके साथ उठना बैठना शुरू करिए रादर देन अपने जो आ, साथ के जो असफल कलीग्स हैं उनके साथ बैठना। इससे आपको थोड़ा सा जो है पॉजिटिव Motivation रहेगा, सिनिकल चीज़ों से आप बचेंगे। आपको पता लगेगा कि जब आप फर्स्ट अटेम्प्ट में थे, जब आप सेकंड अटेम्प्ट में थे, तो आप में कितनी जील थी, कितनी एनर्जी थी, और वही एनर्जी अगर आपने अपने आप में दोबारा विकसित कर ली तो ये एग्जाम बड़ी आसानी से अब भी निकल सकता है। अब आते हैं तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको अपना खुद का पढ़ाई का तरीका बदलना पड़ेगा। वो कैसे बदलें? सबसे पहले तो मेरा यहाँ सजेशन रहता है कि आपको स्टार्ट ए फ्रेश, आपको एक नई स्टार्ट करनी पड़ेगी अपने नोट्स में स्पेशली। होता क्या है कि तीन चार साल से जब हम प्री प्रोसेस में लगे हुए हैं तो हम वही नोट्स यूज करते रहते हैं जो कि टोटली और मोस्टली अब इरिलेवेंट हो चुके होते हैं, और हमें दोबारा उतना हार्डवर्क करने की अब जो है धैर्य नहीं रहता कि हम उसको बैठ के दोबारा। तो सबसे पहले मेरा सजेशन यही रहेगा कि यार अपने जो पुराने नोट्स हैं उनको कहीं साइड में रख दो, उसका सिर्फ एक मेमोरी बुक क्रिएट कर लो अगर आपको ज़्यादा भी लगता है कि नहीं ये अच्छा है, और उसके बाद दोबारा जो है शुरू से तैयारी शुरू करें और अपने नए नोट्स बनाएं, क्योंकि अब आपको समझ भी है नोट्स कैसे बनाने हैं और आपको जो है एक पता भी है कि क्या चीज़ें छोड़नी है और क्या चीज़ें लिखनी है। दूसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं इसके अंदर वो ये है कि आप अपने तैयारी का आधार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और सिलेबस को बनाएं, टारगेटेड स्टडी करें। ये नहीं कि चलो हाथ में आया मटेरियल विजन का Mains 365 पढ़ दिया, कोई टेक्स्ट बुक आई वो पढ़ दी, इससे बचें। अपनी तैयारी का आधार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को और जो है सिलेबस को बनाइए। सिलेबस के अंदर कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिनकी आप डायरेक्ट एक शीट तैयार कर सकते हैं कि ये शीट है और इसके अंदर आप मल्टी डायमेंशनल व्यू से उस टॉपिक को कवर करिए। आपको इस बार ऐसा करके जाना है कि आपका कोई भी टॉपिक छूटे ना और आपके सिलेबस ऑन टिप्स रहना चाहिए, उसकी हार्ड कॉपी प्रिंट लें और हर सुबह पाँच मिनट अपने सिलेबस को देखना शुरू करें। ये एक्सरसाइज आपके लिए बहुत ही आ, काम आएगी, लाभ देगी। इसके बाद हम बात करते हैं राइटिंग प्रैक्टिस। या ये आपके मुझे लगता है कि जो सीनियर एस्पायरेंट है सबसे बड़ी दिक्कत उनकी ये है कि उनकी राइटिंग प्रैक्टिस जो है वो इनफ नहीं होती, सही तरीके से नहीं होती। तो ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की आदत डालें। इस एग्ज़ाम में तीन चीज़ों का बैलेंस बहुत ज़रूरी है, हार्मोन्स का, न्यूरॉन्स का और राइटिंग स्किल्स का। तो इन तीनों को बैलेंस करना है आपका। और अक्सर क्या होता है, सीनियर जो एस्पायरेंट है उनके न्यूरॉन बहुत मजबूत होते हैं, लेकिन उनके जो हार्मोन्स हैं और उनकी जो राइटिंग स्किल्स हैं उनमें खामियां होती हैं। तो इन दो चीज़ों पर अपना फोकस करिए।
अब बात करते हैं फिर से, क्योंकि घूम फिर कर बात सारी आ जाती है माइंडसेट की। जनरली जब हम सीनियर कैटेगरी में आ जाते हैं तो हमें ये लगता है कि UPSC अनफेयर है, नॉन ऑब्जेक्टिव है। यहाँ मेरा एक क्लासिकल रिप्लाई होता है कि why only UPSC? The entire life is unfair. In fact, the beginning of life itself has been an unfair and non-objective process whereby you as a sperm has, uh, won over crores of other competitor. So, इस चीज को पॉजिटिवली लें, जो चीजें आप नहीं कंट्रोल कर सकते उन पर ध्यान न दें। कंट्रोल द कंट्रोलेबल्स, जो एजेंशियल्स हैं, जो जरूरी चीजें हैं, उन पर फोकस करने की आदत डालें। लाइफ में अगर हम बात करें तो life is 10% of what happens to us and 90% is how we react to it. So ये रिएक्शन जो है ना, ये आपकी सही होनी चाहिए, पॉजिटिवली मोटिवेटेड होनी चाहिए। मेरे कंटेक्स्ट में मैं ये लकी रहा कि एक तो मेरा खुद का माइंडसेट इतना पॉजिटिव था कि डिस्पाइट इतनी फेल्योर्स के बाद मुझे कभी भी ये नहीं लगा कि मैं ये नहीं कर सकता। मुझे बस इतना पता था कि मुझमें कुछ कमियां हैं जिनको मुझे दूर करना है। और लकीली मेरे पास एक ऐसा फ्रेंड ग्रुप था, पीयर ग्रुप था, आ, और फैमिली थी जिससे मुझे कभी वो अकेलापन का एहसास नहीं हुआ। आपके साथ मैं यहाँ एक छोटा सा वाकया साझा करना चाहूँगा जिससे ये पता लगेगा कि आपका माइंडसेट कितना मजबूत होना चाहिए इस एग्जाम में। जब पिछली बार रिजल्ट आया 27 अप्रैल को, उसी दिन मेरे भाई की शादी थी। तो हमारे घर में बहुत ज़्यादा जो एक जोश था कि भाई इस बार तो, क्योंकि जो जिस तरीके से मेरी प्रोग्रेसिव जर्नी रही तो घर वालों को ये उम्मीद बहुत ज़्यादा थी कि इस बार तो इसका सिलेक्शन पक्का होगा, पिछली बार तो पॉइंट से रह गया, इस बार तो पक्का निकाल लेगा। और उस खुशी में अब उन्होंने क्या किया कि मिठाई भी डबल बनवा ली कि एक साथ दो खुशी के मौके आएंगे तो वो हम सेलिब्रेट करेंगे। और शाम को रिजल्ट आया, हमारा नाम लिस्ट में नहीं। अब क्या है कि पूरे घर में एक शांति सी छा गई, ना किसी का नाचने का मन करे ना किसी का कूदने का। तो उसमें एक बार तो मुझे बुरा लगा, लेकिन मैंने खुद को ऐसा अपने आप को एक पॉजिटिव माइंडसेट में ढाल लिया था कि मुझे आधा घंटा लगा उस चीज़ को भुलाने में, आधा घंटा मैं रोया भी, लेकिन आधा घंटे के बाद जो है मैं फिर से इतना एक्टिव हो गया कि उस पूरी शादी में मैं एकमात्र ऐसा बंदा हूं मेरे घर का जो सबसे ज़्यादा हंस खेल रहा है, नाच रहा है, क्योंकि मुझे ये बात पता थी कि यार एग्ज़ाम अगले साल फिर आ जाएगा, भाई की शादी दोबारा नहीं आएगी। तो ये चीज़ आपको, ये एटीट्यूड आपको हमेशा रहना चाहिए। और आपको ये बता दूं, अगर आपके चेहरे पर मुस्कान है ना, और अगर आपकी बातों में एक पॉजिटिविटी है, तो आपके परिवार वालों को क्या फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने ज़्यादा असफल हैं या आपको इस एग्ज़ाम में आपने पास किया या नहीं किया। एक और चीज़ मैं आपको इसमें बताऊंगा कि यार जब आप थोड़ा सा सीनियरिटी फेज में आ जाते हैं तो हर कोई आपको ज्ञान देने लगता है कि यार तुझ में ये कमी है, तुझ में वो कमी है, तू ये कर ले वो कर ले। इस सिचुएशन में ठीक है, आप अपना माइंड ओपन रखिए, आप विचारों को लीजिए दूसरों से, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं, लेकिन फिर भी अपनी इंडिविजुअलिटी को मत खोइए। आपकी पर्सनल जो डिसीजन मेकिंग है उस पर विश्वास हमेशा रखिए। मैं मेरे कंटेक्स्ट में यहाँ एक एग्जांपल दूंगा। जब मेरा पिछला प्रयास, चौथे प्रयास में मैं असफल हुआ, उसके बाद आ, करीब सिर्फ एक महीना बचा था, एक महीने से भी कम का समय बचा था अगले प्रीलिम्स का, और उसके बाद मार्क्स आए तो 25-30 दिन का समय ही, 25 दिन का समय करीबन बचा था। तो एक मन में एक डाउट आया कि यार कहीं जल्दी जल्दी में इस बार प्री भी फेल ना हो जाए। पूछा एक दो लोगों से और गया, अपने गुरुओं के पास गया, दोस्तों के पास गया, तो 70 से 80% लोगों ने मुझे ये राय दी कि तुम ये अटेम्प्ट मत लो, तुम्हारा जो है समय बहुत कम बचा है, इस बार सीट्स बहुत ज़्यादा कम है, और जो है अगर तुम्हारा पांचवें प्रयास में प्री नहीं निकला तो तुम मान के चलो छठा प्रयास में तुम्हारा प्री फिर से भी फेल हो सकते हो, इतना डिप्रेशन का तुम शिकार हो जाओ। वो अपनी जगह सही थे, उनकी सोच सही थी, परंतु कहीं ना कहीं मेरे खुद के मन में ये डाउट था कि यार क्यों ना अपने ट्राई को एक बार बेस्ट लेवल पर लेकर जाया जाए। तो मैंने एक डिसीजन लिया उसी वक्त कि ये मेरी बुक लिस्ट है, ये चीज़ें हैं जो मुझे प्रीलिम्स के लिए करनी है। अगर अगले 25 दिन में मैं इन चीज़ों को कर पाया शांत मन से तो मैं प्री में अपीयर होऊंगा, वरना जो है इस साल मैं प्री स्किप करूंगा। और भगवान की दया से, मेरे मन की पॉजिटिविटी से मैं उस लिस्ट को करने में कामयाब हुआ और मैंने जो है निसंकोच वो प्रीलिम्स दिया और रिजल्ट ये हुआ कि मैंने अच्छे मार्जिन से उस प्रीलिम्स को भी क्लियर कर लिया। तो अब जब मैं बैक एंड में सोचता हूँ कि यार अगर काश अगर मैं दूसरों की बातें उस वक्त मान लेता ये सोचकर कि वो मुझसे बेटर जज हैं, तो शायद आज मैं यहाँ नहीं खड़ा होता। इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखिए। दो तरीके के एस्पायरेंट्स हैं, एक वो जिनकी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है, जिनके अटेम्प्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं पर दुर्भाग्यवश उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, उनके लिए कुछ पंक्तियां हैं जो मैंने कभी अपने लिए भी लिखी थी कि अगर सब कुछ मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे, अगर सब कुछ मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे, कुछ अधूरी ख्वाहिशें ही तो ज़िंदगी जीने का मज़ा देती हैं। और दूसरे वो लोग जो अभी इस फेज़ में हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं लेकिन निरंतर असफल हो रहे हैं, उनके लिए कवि संदीप द्विवेदी जी की कुछ पंक्तियां हैं जो मैं आप लोगों के लिए पढ़ना चाहूँगा कि इसका शीर्षक है कविता का, सब जाग रहे।
सब जाग रहे तू सोता रह, किस्मत को थामे रोता रह। सब जाग रहे तू सोता रह, किस्मत को थामे रोता रह। जो दूर है माना मिला नहीं, जो पास भी है वो खोता रह। जो पास भी है वो खोता रह। लहरों पर मोती चमक रहे, झोंके भी तुझ तक सिमट रहे। न तूफान कोई है आने वाला, सब तह पर गोते लगा रहे। लहरें तेरी कदमों में हैं, तू नाव पकड़ बस रोता रहे। सब जाग रहे तू सोता रहे। सूरज अभी सिरहाने हैं, ये मौसम जाने पहचाने हैं। रात अभी तो घंटों हैं, कुछ पल दूर ठिकाने हैं। इतनी दूरी तय कर आया, इतनी दूरी तय कर आया, दो पग चलने में रोता रह, सब जाग रहे तू सोता रह। माना की मुश्किल भारी है, माना की मुश्किल भारी है, पर तुझ में क्या लाचारी है। ये हार नहीं है बाहर की, भीतर से हिम्मत हारी है। ये हार नहीं है बाहर की, भीतर से हिम्मत हारी है। उठ रहे यहाँ सब गिर गिर कर, उठ रहे यहाँ सब गिर गिर कर, न उठ तू बस लेटा रह, सब जाग रहे तू बस सोता रह, बस सोता रह। लास्ट में Delhi Knowledge Track का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे यहाँ आमंत्रित किया आप लोगों से नॉलेज शेयर करने के लिए। आशा करता हूँ कि ये नॉलेज शेयरिंग के फ्री प्लेटफॉर्म यूँ ही चलते रहेंगे और थैंक यू।